हेलो बच्चों, कैसे हो? आज मैं आपके साथ बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चन शेयर करूँगी, जो इस प्रकार है। जैसा कि यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है क्वेश्चन में, कौन सी अवस्था में गुणसूत्र पूर्ण रूप में दिखाई पड़ते हैं? तो बच्चों, मेटाफेज में सबसे मतलब गुणसूत्र पूर्ण रूप में दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो सबसे बड़ा पक्षी है हमारा शुतुरमुर्ग, इसको इंग्लिश में ऑस्ट्रिच कहा जाता है। नेक्स्ट, सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो जो सबसे छोटा पक्षी है वो है हमारा हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड है, ये बहुत ही छोटा पक्षी होता है। और नेक्स्ट है सबसे छोटा सेल। सबसे छोटा सेल जो हमारे इस यूनिवर्स में है वो सबसे छोटा सेल है हमारा माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट, कौन से एनिमल फाइलम में रीजनरेशन पावर अधिक होती है? रीजनरेशन पावर क्या होती है? सबसे पहले तो आप इसको समझ लीजिए। देखो, रीजनरेशन पावर होती है हमारी, मतलब कि यदि यदि किसी एनिमल्स का कोई अंग कट जाता है और वो फिर से ग्रोथ करने लग जाए तो उसे हम रीजनरेशन पावर कहते हैं। ठीक है जी। और ये हमारे एनिमल फाइलम में रीजनरेशन पावर सबसे अधिक होती है, वो होता है इकाइनोडर्मेटा। एग्जाम्पल है इसका इकाइनोडर्मेटा का स्टारफिश, जिसको हम हिंदी में सितारा मछली भी कहते हैं। सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर किस ऑर्गन्स में पाई जाती है? सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर किस ऑर्गन्स में पाई जाती है? इन ह्यूमन बींग्स, यानी कि जो मतलब मानव है उनमें, उनके किस ऑर्गन्स में सबसे ज़्यादा रीजनरेशन पावर पाई जाती है? तो बच्चों, ये पाई जाती है हमारे लीवर में। इसमें हिपैटिक सेल के कारण इसमें रीजनरेशन पावर होती है। इसमें हिपैटिक सेल पाया जाता है और इसमें कुफर कोशिकाएँ भी पाई जाती है। और इसलिए तो जो लीवर की स्टडी होती है उसको हिपैटोलॉजी कहा जाता है, क्योंकि इसमें हिपैटिक सेल पाई जाती है। और इसी, इसे ही हम लार्जेस्ट ग्लैंड भी हम लीवर को ही कहते हैं। लीवर को हिंदी में यकृत कहा जाता है, यकृत कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा डीएनए। डीएनए किसी जीव की कोशिका में न्यूक्लियस केंद्रक में धागेनुमा क्रोमेटिन की स्ट्रक्चर में पाया जाता है। और डीएनए कब अपने आप क्रोमोसोम में बदल, बदलता है? जब कोशिका में डिवीजन होता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।